पीपी गंज थाना च्छेतर में 6 अपरेल को ही महिला की हत्या का पुलिस ने खुलासा किया है पुलिस ने आरोपी लवकुष यादों को गिरफतार कर लिया है पुलिस लाइन में घटना का खुलासा करते हुए सीयो केंपियर गंज आशुतोष कुमार ने बताये कि मृतिका के पती की मौत कुछ सालों पूर भी हो गई थी पती की मौत के बाद उसका संबंध गाओं के ही एक युवक अजीत गौर से हो गया कुछ दिनों बाद वो भी विदेश कमाने चला गया उसके बाद उसका संबंध लौकुष यादव से हो गया और वो शादी का दवाओ बनाने रगी इसी दोरान उसका पहला प्रेमी विदेश से वापस आया और महिला उससे मिलने जुने लगी जिसके कारण लौकुष को इरश्या होने लगी और उसने तबस्वन निशा की हत्या कर दी एसेसपी के निर्देश पर थाना ध्यक्ष पीपी गंज देवेद्र कुमार सिंग ने रविवार को हत्या रोपी युवक लवकुष यादव पुत्र विश्णुदेवर यादव निवासी हर्पु टोला थाना पीपी गंज को रेल्वे स्टेशन के पास से गिरफतार करके उससे पास से हत्या में प्रयूक्त आला कतल गंचा बरामत किया है घटना के त्वरित खुलास करने पर एसेसपी शलम माथूर ने पूरी पुलिस टीम को पांच हजार रुपे निनगत इनाम भी दिया है गुरपुनियू से बात करते हुए सियो कंपेर गंज अशुतोष कुमार ने बताया पता की गई तो यह बाद प्रकाश में आए कि महिला की शादी पचीत वर्ष पूर वही थी उसके पहले पती की मृत्तियों के उससे एक बच्चा था उसके बाद उसकी दूशी शादी हुई वह पती उसको तस वर्ष पहले छोड़ के जा चुका था इस दवरान महिला के सं जान पैचान हुई और ना जी किया बढ़ी है इधर जन्वरी मा में जो इसका पुराना जो साथी था अजीद गड़ वहां से लौटा विदेश से पुराने संबन ताजा हुए तो इस चीज को लेकर इस जो नया वाला जो लावकुष याद हो था इसमें आक्रोश पैदा ह साथ ही आया है तो उसमें चुकी हुआ पहले तो उससे उबलाइज रह चुकी थी वह उसका वहां से कोई खर्च पानी चलाता था इस वज़ए से उसके सामने इसके प्यार उससे नहीं कर पा रही थी इसी दबाव में यही कह रही थी लेकिन अंधता इसने आक्रोशितों के कर देखिया करती है तो पेपर उपर दिया है जी आशी देखिया करते हैं